महानगर के कलक्टेट परिसर इस्थित सदर तैसील में उत्तर परदेशी मिनिस्ट्रियल कलक्टेट करमचारी संग द्वारा शुकरवार को काला फीता बांध का विरोध परदर्शन किया गया इस समंद में करेक्टेट करमचारी संग के महमंतरी विशशेश शुकला ने बताया कि विशेश यह विरोत परदर्शन 19 जुलाई से 23 जुलाई तक उत्तर परदेश के समस करमचारी काला फीता बांद कर करेंगे इसके परदेश के समस करमचारी धर्ना परदर्शन करेंगे और मुकमंतरी योगी अधितनाद को 24 सूतरी मांग पत्र सौंपेंगे इस समंद में गोरकपुन निव समाधाता से बात करते हुए विशशेश शुकला ने कहा हम बहुत समझ करें पत्र सौंट रहसे थे कि नपने अगां मैंने आया हम थे कि अ प्रदेश मिलिश्टियर क्लेक्टेट कर्मचारी संग गोरखपुर सासानस्तर पर कलेक्टेट कर्मचारी योग की लंबिच चोबी सूत्री मांगों को लेकर प्रदेश नितित द्वारा लिए गए नेड़ा के क्रम में दिनांक 19 से 23 तक काली पट्टी बात कर प्रते कलेक्टेट कर्मचारी कारे करेगा 23 जुलाई को प्रदेश के समस्त कर्मचारी पोश्टकार्ट प्रेसल का कारे मानने मुख मंतरी महोदय को करेंगे और दिनांक 21 अगस्त को पूरे प्रदेश के कलेक्टेट कर्मचारी समपूर तालाबंदी करके सासन और प्रसासन को हिलाने का कारे करेंगे जिससे कि उनकी मांगे पूरी हो सके एवं यदि 16 सितंबर तक हम लोग की मांगों को नहीं माना जाता है तो 16 सितंबर को जीपियो पार्क हजरत गरे लखनव में पूरे प्रदेश के कर्मचारी इकठा होकर सासन के बंद कानों को खोलने का काम करेंगे एवं मानी मुक्मंत्री महोदय को ग्यापन प्रिसित करेंगे आज प्रदेश नेतित दारा दिये गए इस निर्देश के करम में कलक्टेट गोरखपुर के समस्थ कर्मचारी काली पट्टी बात कर अपने कारियों को संपाधित कर रहा है एवं सासीलों के करमचारी भी काली पट्टी बात कर कार looking कर रहे है हम यहीं चाहेंगे कि माननी मुक्मंत्री जी हमारी मांगों की तरफ ज्यान दें यह हम उसको पूर करें जिसने की पूरे प्रदेश में तालाबंदी के इस्ति नया है जैसंग